हेलो फ्रेंड्स, ribscollection में आपका स्वागत है। आज चलिए हम देखते हैं किस तरीके से हम डिज़ाइनर फंदे डालना सीख सकते हैं। इन फंदों से आप बच्चों के स्वेटर, शॉल या कफलिंग्स कुछ भी बना सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसे कि हम कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम ऊन को सिक्स टाइम्स फोल्ड कर लेंगे, यानी छः धागे एक साथ हम लेंगे। आप देखिए ऐसे फोल्ड कर करके इसको छः धागे बना सकते हैं। एक तरफ से आप अगर फोल्ड करते हुए तीन का सेट बनाएंगे तो तीन तीन में छः का तैयार हो जाएगा। इन छः धागों को हमें तीन तीन के दो पोर्शंस में डिवाइड करना है। जैसे देखिए मैंने इसको आपको दिखा रखा है, यहाँ पे मैंने बनाया है तो दो गोल घुमाव वाले बने हैं और दो फ्रेश धागे जहाँ से रनिंग स्टार्ट हुई है। तो ये छः धागे आपके बन के तैयार हुए हैं। अब इन छः धागों में से एक हम फंदा निकालेंगे और ये देखिए फंदा निकालते हुए इसको हम सिलाई में पहले फंदे की तरह ले लेंगे। तो इसको मैं एक बार फिर से आपको बताती हूँ। पहले छः धागों को आप तीन तीन की तरीके से डिवाइड कर लीजिए, दोनों साइड बराबर से हो, उलझन ना हो, देख लीजिएगा। और जो आपका खुला हुआ सिरा है धागे का उसको एक तरफ साइड करते हुए बनाइएगा। तो जब धागा साइड रहेगा फिर पीछे से एक हम छोटा सा लूप लेते हुए नीचे से ओवरलैप करके निकालेंगे, जैसे फंदा बनता है। अब इस फंदे को हम सिलाई में फंसा के और फिर इसको खींच के बराबर से सेट कर लेंगे। अब इसी जगह हमें उंगली से पकड़ते हुए एक तरफ अंगूठे से घुमाना है धागों को और जैसे फंदा डाला जाता है वैसे ही डालना है। देखिए मैंने ये डाला है फंदा और उसके बाद ऊपर से एक धागे को करते हुए इन धागों को रनिंग करते हुए धीरे धीरे हाथों से खींचना है। ध्यान रखिएगा टाइट ना हो वरना आपकी डिज़ाइन बिगड़ जाएगी। फिर दूसरी तरफ भी ऐसे ही अंगूठे से आप गोल घुमाएंगे, तीन उंगलियों में फंसा के अंगूठे से घुमाया और घुमा के फंदे जैसे डाले जाते हैं वैसे ही आप इसको करेंगे। उसके बाद ऊपर से धागा डालते हुए फिर ओवरलैप करके निकाल लेंगे। ये ध्यान रखिएगा कि ये डिज़ाइन आपके हल्के हाथों से बननी है, तो बहुत ज़्यादा टाइट मत करिएगा वरना डिज़ाइन ख़राब हो जाएगी। आप चाहें इसे फिंगर से भी कर सकते हैं। देखिए मैं करके दिखा रही हूँ। फिंगर में फंसा के आप ऐसे ओवरलैप करिए, फिर ये धागे से निकाला और ये करके धीरे से खींच दिया। और ध्यान रखिएगा तीनों धागे एक साथ चलें, अगर कोई धागा ऊपर नीचे हो रहा है तो उसको आप सेट कर लीजिएगा, क्योंकि अगर तीनों धागे एक साथ नहीं चलेंगे तो डिज़ाइन आपकी ख़राब लगने लगेगी। और बहुत हल्के हाथों से बनेगा, टाइट हाथ बिल्कुल नहीं, वरना डिज़ाइन का लुक ख़राब हो जाएगा। तो हल्के हाथों से इसको बनाते चलिए आप। फिर देखिए ये किया हमने और उसके बाद सिंगल धागे से करके ओवरलैप करके निकाल दिया। इसको मैं आपको बार बार इसलिए दिखा रही हूँ कि आप अच्छे से इसको डालना सीख जाइए। और कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको पर्सनली भी बता दूंगी कैसे होता है।
ये डिज़ाइन आपके स्वेटर में, शॉल में, बच्चों के मफलर्स में, सब में बहुत सुंदर लगता है। तो ये देखिए मैंने करीब पंद्रह बीस फंदे इसमें डाल लिए। आपको अपने स्वेटर या जो भी आपका वर्क है, जो भी आप बना रहे हो प्रोजेक्ट, उसके लिए जितने फंदे चाहिए उतने फंदे आप इससे गिन गिन के डाल सकते हो। बट याद रखिएगा, वन टाइम लेफ़्ट से तो वन टाइम राइट से डालना है आपको, तभी ये डिज़ाइन सुंदर बनेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत सुंदर सुंदर ऐसे डिज़ाइंस लेके आती रहती हूँ। और अगर आपको ये पसंद आ रहा है तो लाइक भी कर दीजिए और मेरे ऐसे अगले नए सुंदर डिज़ाइंस, बॉर्डर एंड डिज़ाइनर फंदों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि कई पार्ट्स में मैं इसे लेके आती रहूँगी। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है, आप देख सकते हो। ये मैंने बना के इसमें तैयार किया है डिज़ाइनर फंदे का। अब इसमें देखिए पहले मैं एक उल्टा उल्टा बिनते चले जाएंगे। पहले एक सिलाई पूरा हम नॉर्मली बिन के निकाल लेंगे। उसके बाद आप इसमें और कोई भी डिज़ाइन चाहें तो ऊपर से डाल सकते हैं, जैसे बॉर्डर्स के कई डिज़ाइन आते हैं, वो मैं आपको आगे की वीडियो में बताने वाली हूँ। तो और भी डिज़ाइंस आपको अगर जानना है तो आप आगे मेरे वीडियो को देखते रहिएगा, क्योंकि अभी मैंने कुछ आपको डिज़ाइनर फंदे बताए हैं। इसके बाद मैं कुछ आपको डिज़ाइनर बॉर्डर्स भी बताने वाली हूँ जो बच्चों के साइड्स में अच्छा लगता है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आ, कैसे बॉर्डर के अंदर हम इलास्टिक डाल सकते हैं, वो भी दिखने दिखे भी नहीं और टाइट भी बना रहे, उसके लिए एक नया स्टाइल में लेके आने वाली हूँ। तो मेरा वीडियो आप देखिएगा ज़रूर। तो देखिए ये मेरे फंदे बन के तैयार हो गए हैं। अब आप ये देख सकते हो कि कैसा लुक आ रहा है। मैंने एक सिलाई इसको बिना है और ऊपर से चोटी जैसा लुक आ रहा है। जब आप इसको थोड़ा सा और बिन लेंगे, जैसे अभी मैं आपको करके दिखाऊंगी, तो ये जो अभी चोटी ऐसी दिख रही है इसका बहुत खूबसूरत सा लुक आने लगेगा। नीचे से इतना अच्छा मोल्डिंग दिखता है कि यकीन नहीं आता कि घर का बना हुआ स्वेटर है। तो अभी आप ये देखिए पहले कि इसमें बारीकी से कैसे दिख रहा है, ढीले हाथों से बना है तभी ये दिखाई दे रहा है। अब आप ये देखो मैंने इसमें दो दो सिलाई बिन दिया है तो इन दोनों का लुक कैसे आने लगा है। ऐसे ही मैंने एक दो प्रोजेक्ट के लिए बना के तैयार किया है, तो आप देख सकते हो कि नीचे से ये कैसा दिख रहा है और ऊपर से इसका कैसा है। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक हिट करिएगा और अपने नियर एंड डियर्स को इसको शेयर भी करिएगा, जिससे वो भी इसको बना के इंजॉय कर सकें। तो thanks for watching my video. Bye bye.